हेलो फ्रेंड्स, KJ Patel की चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी कि गुजराती खिचड़ी कैसे बनाते हैं और वो भी एकदम परफेक्ट माप के साथ। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं गुजराती खिचड़ी कैसे बनाते हैं।
तो यहाँ पे मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है। अभी मैं 2 जन के लिए ही खिचड़ी बनाने वाली हूँ। तो एक जन के लिए आपको 2 मुट्ठी माप गिनने का है। अगर दो जन के लिए आपको बनाने का है तो आपको 4 मुट्ठी चावल चाहिए और उसके साथ आप जो तुअर दाल या फिर मूंग की दाल जो भी आप यूज़ करना चाहो वो कर सकते हैं। और वो भी आपको 2 मुट्ठी ही मूंग की दाल या फिर तुअर की दाल यूज़ करनी है। मैंने आज तुअर की दाल को लिया है 2 मुट्ठी। अभी यहाँ पे मैं 2 या 3 बार अच्छे से इसको पानी से धो लेती हूँ। अभी हमने चावल और दाल को अच्छे से धो लिया है। अभी मैंने यहाँ पे 2 ग्लास जितना पानी ले रही हूँ। अभी आपको अच्छे से परफेक्ट माप कैसे करना है तो वो मैं आपको अच्छे से बता रही हूँ। देखिए, मैंने चावल के ऊपर मेरी उंगलियाँ रखी है, उसकी एक लाइन तक ही मैंने पानी भरा है। अभी मैं स्वाद अनुसार नमक ऐड करूँगी, यानी कि आप आधी चम्मच नमक काफ़ी है 2 जन की खिचड़ी में। और आधी चम्मच जितनी मैं हल्दी पाउडर यूज़ कर रही हूँ और आधे से भी आधा मैं थोड़ा सा अजवाइन डाल रही हूँ और आधे से भी आधा मैं घी ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा। तो अभी यहाँ पे मैं गैस की फ्लेम थोड़ी फास्ट कर देती हूँ स्टार्ट करके और इसको थोड़ा मिक्स कर लेती हूँ पहले। उसके बाद मैं 2 सीटी लगाऊंगी। उसके बाद 5 मिनट के लिए आपको थोड़ी धीमी आंच पर रखना है, बाद में गैस को बंद कर दीजिएगा।
तो अभी हमारी ये गुजराती खिचड़ी एकदम रेडी है। तो आप देख सकते हैं मैंने खिचड़ी ली है डिश में, उसके ऊपर मैंने थोड़ा घी रखा है और इसके साथ में ओनियन और पोटैटो की रस्सा वाली सब्जी भी ले रही हूँ। तो मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा।